Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope you all are safe and healthy. तो आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस डिस्कस करने वाले हैं and it is of professional misconduct. ये केस अपने आप में बहुत ही यूनिक है बिकॉज इससे पहले इस तरह का कोई भी इश्यू जो है regarding the professional misconduct of an advocate ये, अ, सामने नहीं आया था। अब ये जो केस है ये थोड़ा सा लेंदी होने वाला है, सो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, बीच में ही स्किप मत कीजिए या फिर स्किप कर करके भी बिल्कुल मत देखना, अदरवाइज आपको समझ में नहीं आएगा। So let's begin. The case is of John D'Souza versus Edward Ani.
So here is the case of John D'Souza versus Edward Ani, AIR 1994 SC 975. अब इसके लिए जो बेंच कॉन्स्टिट्यूट हुआ था it was of Justice Pandian SR and Justice Sawant PB. Date of judgment रहा इसका 17/12/1993। अब हुआ क्या था एग्जैक्टली, इसके फैक्ट्स देख लेते हैं। तो एक मैरिड कपल था, एक हस्बैंड एंड वाइफ थे। हस्बैंड मिस्टर एनी रेमंड और उनकी वाइफ थी मिसेस मैरी रेमंड। ओके, ये मैरिड कपल था। अब इसमें से जो वाइफ थी मतलब मिसेस मैरी रेमंड, इन्होंने क्या किया, एक विल बनाया। ओके, विल मीन्स देखो हमारे मरने के बाद हमारा जो भी प्रॉपर्टी है वो किससे जाएगा, किस तरह से जाएगा, आप ये सब जिसमें लिख के छोड़ जाते हो जिस डॉक्यूमेंट में, आ, उसे बोलते हैं विल, मराठीमध्ये मृत्युपत्र। ओके, सो इन्होंने एक विल बनाई अपनी। आ, तो ये विल जो है ये ड्राफ्ट की थी एडवोकेट John D'Souza. इनके जो एडवोकेट थे John D'Souza, इन्होंने ये विल जो है वो ड्राफ्ट की। कब किया ये? 1968 में। अब विल ड्राफ्ट करने के बाद वो जो विल है मिसेस मैरी रेमंड ने इन्हीं के पास मतलब वो एंट्रस्ट की, मतलब इनके पास ही वो रखी, in his custody, in John D'Souza's custody. But उस विल का जो एग्जीक्यूटर था वो कौन था, वो किसको बनाया उन्होंने? अपने हस्बैंड को, मतलब mister N E Raymond. Executor मतलब कि जब इनकी डेथ हो जाएगी तो उसके बाद ये विल में जो भी कुछ है वो कौन कैरी ऑन करेगा, carry on in the sense उसमें जो भी लिखा है उस विल को उस हिसाब से कौन कैरी ऑन करेगा, दिस पर्सन, ये एग्जीक्यूट करेगा, मतलब उन्हीं के हस्बैंड। ओके, अब ये विल जो एडवोकेट ने ड्राफ्ट किया मिसेस मैरी रेमंड का, इन्होंने आ, उसका एक जो रिसीट है इनको दिया। कब दिया? 5/7/1968 को। किस चीज़ का रिसीट दिया कि मतलब आपका जो ये विल है ये मेरे पास है, आपने ये मेरी कस्टडी में रखा हुआ है। ओके, और देखिए हमने Advocates Act में एडवोकेट के जो रूल्स है उसमें पढ़ा हुआ है कि एडवोकेट को एक रजिस्टर मेंटेन करना होता है, उसमें सब उसके पास क्या पैसा आ रहा है, क्या जा रहा है, उसके बाद क्या डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं जा रहे हैं, उसका एक रजिस्टर उसे मेंटेन करना होता है। तो उस रजिस्टर में देखिए इन्होंने एंट्री की। ओके, उसका कोई एंट्री नंबर भी था, बट अभी केस के अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने वो इतना मतलब ज़्यादा क्रिटिकल कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा इसलिए मैंने मेंशन नहीं किया है। बट इतना समझ लीजिए कि इन्होंने विल बनवाया इनसे, ये विल इन्हीं के पास रखा गया इनकी कस्टडी में, और उस उनके पास वो रखा है, इसका एज अ प्रूफ मतलब उन्होंने एक रिसीट भी इन्हें दे दिया। ओके, इस पर्टिकुलर डेट को रिसीट भी दी और अपने जो रजिस्टर है, रजिस्टर ऑफ विल्स जो उन्होंने खुद मेंटेन किया था अपना एक, उसमें इसका एंट्री भी करवा दिया। Okay, but now what happened, आगे क्या हुआ कि विल के जो एग्जीक्यूटर थे वो तो एनी रेमंड थे, बट इनसे पहले मतलब वाइफ से पहले ही हस्बैंड की डेथ हो गई। अब वाइफ वाइफ से पहले ही अगर हस्बैंड की डेथ हुई है और विल के हिसाब से, इनकी विल के हिसाब से, इनके विल का एग्जीक्यूटर तो ये था, अब इनकी तो डेथ हुई है तो अभी इनको चेंजेस करने पड़ेंगे ना इस विल में। तो ये देखो इनकी जो डेथ है हस्बैंड की 1974 में हो गई, 68 में विल बनाई थी, 74 में हस्बैंड की डेथ हो गई। तो अब डेथ होने के बाद क्या हुआ, ये जो मिसेस मैरी रेमंड है इन्होंने अपना लॉयर चेंज कर दिया। अब इन्होंने अपना लॉयर किसे रखा, मिस्टर जॉर्ज डिकोस्टा। अब ये जो जॉर्ज डिकोस्टा है, मतलब इन्होंने जो ये अपने एज एन एडवोकेट इन्हें अपॉइंट किया है, इन्होंने जो अपेलेंट है हमारे John D'Souza, हमारे केस में देखिए नाम में दिया हुआ है, I don't know ये कैमरा क्यों बार बार ब्लर हो रहा है। ओके, सो ये जो जॉर्ज डिकोस्टा है मतलब newly appointed lawyer of Mrs Mary Raymond, इन्होंने जो इनके पुराने एडवोकेट थे ना John D'Souza, इनसे वो विल uh, मतलब उनसे रिक्वेस्ट किया कि आप वो विल जो है वो रिटर्न कीजिए। ये कब हुआ, 78 में। हस्बैंड का डेथ हुआ 74 में, मतलब 4 साल बाद इन्होंने लॉयर चेंज कर दिया अपना। तो अभी इन्होंने सीधा सीधा डिनाई कर दिया। इन्होंने क्या कहा कि मेरे पास तो ऐसा कोई उनका विल है ही नहीं। ओके, तो आगे क्या हुआ, फिर इन्होंने अब एक दूसरा विल प्रिपेयर कर लिया। ऑब्वियसली क्योंकि ये, ये इन्होंने सीधा मना ही कर दिया कि हमारे पास तो ऐसा कोई विल है नहीं, और टाइम जा रहा है, देखिए इंसान का एज बढ़ता है तो कोई गारंटी नहीं होती है। अभी इनके हस्बैंड तो ऑलरेडी चले गए, अभी इनका भी कुछ हो ना जाए उससे पहले ही इनको कुछ चेंजेस करवाने हैं विल में, तो इसलिए इन्होंने अपना एक नया विल जो है वो बना लिया। कब बनाया ये? 24/6/78। और किससे बनवाया? अब जॉर्ज डिकोस्टा जो थे उनसे बनाया। अब यहाँ पे आते हैं हमारे ये फोर्थ कैरेक्टर आता है यहाँ पे हमारा ये, जो कि है Edward Ani, जो हमारे केस नेम में भी है। अब ये कौन थे? ये मिसेस रेमंड जो थे, मतलब जो रेमंड कपल था उनके सन इन लॉ थे। ओके, उनके सन इन लॉ थे, तो सन इन लॉ उनके जमाई थे मतलब। तो और आ, वो उनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव भी थे, मिसेस रेमंड की जो स्टेट थी। लीगल रिप्रेजेंटेटिव कौन होता है? मतलब कि उस स्टेट का जो भी कुछ है लीगल कोई भी होगा, मतलब कोई केस है, कुछ भी है, जो भी आ, सूट होगा उसका, तो उसमें ये रिप्रेजेंट करेंगे उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को। ओके, तो अभी इन्होंने भी जो है आ, दो लेटर लिखे थे, one on behalf of Mrs Raymond and one इन्होंने पर्सनली खुद लिखा था। एक लिखा था फोर्थ ऑफ जनवरी 1982 और एक लिखा था फिफ्टींथ अप्रैल 1986। किसको लिखा था? तो ये जो हमारे भाई साहब है ना यहाँ पे, जिन्होंने विल रिटर्न ही नहीं किया है, ये एडवोकेट जॉन डिकोस्टा सॉरी डिसूजा, इनको लेटर लिखे, दो लेटर लिखे जिसके इनके पास प्रूफ भी थे कि भाई जो हमारा विल आपके पास पड़ा हुआ है, मतलब मैरी मिसेस मैरी रेमंड का, वो रिटर्न कर दो। तो इन्होंने दोनों लेटर को क्या है रिप्लाई नहीं किया। इनके जो न्यूली अपॉइंटेड मतलब जो नए इनके वकील थे, इन्होंने भी मांगा तो इन्होंने सीधा क्या बोला कि मेरे पास तो वो है ही नहीं, मैंने रिटर्न कर दिया है उनको। ओके, एंड जब उनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव और उनके सन इन लॉ जो है मतलब Edward Ani, इन्होंने भी जब इसकी डिमांड की तो इन्होंने उनके दोनों भी लेटर को रिप्लाई ही नहीं दिया। तो आगे क्या हुआ कि ये जो मिसेस मैरी रेमंड है जिनका विल था, तो वो उनकी डेथ हो जाती है। तो डेथ कब हुई? ये 1984 में डेथ हो गई। तो सेकेंड विल वाज प्रोबेटेड। तो उन्होंने जो नया विल उनका बना लिया था सेकेंड विल जॉर्ज डिकोस्टा से, इट वाज प्रोबेटेड, मतलब वो वैलिड वहाँ पे हो गई। तो यहाँ पे जो Edward Ani थे ना, मतलब इनके son in law, he was aggrieved by the you know behaviour of this John D'Souza. उन्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लगा कि ये एडवोकेट ने ऐसा क्यों किया, उन्होंने वो विल रिटर्न करना चाहिए था। तो उन्होंने कंप्लेंट फाइल कर दिया under section 35 of Advocates Act.
कहाँ पे किया कंप्लेंट फाइल? कर्नाटका का जो बार काउंसिल है ना, कर्नाटका स्टेट का, वहाँ पे उन्होंने कंप्लेंट फाइल कर दिया अंडर सेक्शन 35, मतलब अंडर सेक्शन 35 है मतलब Professional Misconduct का कंप्लेंट है, तो 86 में इस पर्टिकुलर डेट को। अब इश्यू क्या था इस केस का, व्हाट इज़ द इश्यू? तो इश्यू ये है कि whether an act of the advocate not handing over the will in his custody to the client amounts to Professional Misconduct और नॉट। मतलब अगर कोई एडवोकेट इस तरह से अपने क्लाइंट का जो विल है वो रिटर्न नहीं करता है उसे, तो ये Professional Misconduct माना जाएगा या नहीं। तो स्टेट बार काउंसिल जो है ना, अभी इन्होंने यहाँ पे देखो स्टेट का कर्नाटका का जो बार काउंसिल है वहाँ पे कंप्लेंट किया, तो इन्होंने क्या कहा, इन्होंने तो वो रिजेक्ट कर दिया वो कंप्लेंट, उन्होंने ये उनका जो कंप्लेंट है वो सीधा रिजेक्ट कर दिया। तो ये कहाँ गए फिर, बार काउंसिल ऑफ इंडिया में। Okay, bar council of India में आ, इन्होंने Edward Ani ने आगे वो गए। तो बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने क्या किया, it set aside the the order of state bar council. तो उन्होंने उनका जो ये रिजेक्ट इन्होंने किया था ना, उनका ये ऑर्डर मतलब सेट असाइड, मतलब इसे रद्द करवा दिया और उन्होंने remitted the matter to the disciplinary committee of the state council. तो इन्होंने क्या कहा कि ये जो है इसमें प्राइमा फेसी एविडेंस है कि ये मैटर जो है Professional Misconduct में आ, ये कंप्लेंट मतलब जो है उनकी जायज़ है, बट स्टेट बार काउंसिल के पास जब गया तो उन्होंने क्या किया, कहा कि दी एपेलेंट इज, मतलब हमारे केस में जो अभी एपेलेंट है, मतलब जो एडवोकेट John D'Souza है, he is not guilty of Professional Misconduct. State bar council ने सीधे सीधे बोल दिया कि कोई Professional Misconduct नहीं हुआ है। तो फिर से Edward Ani जो है वो कहाँ गए, वो गए बार काउंसिल ऑफ इंडिया के पास। अब बार काउंसिल ऑफ इंडिया का जो डिसिप्लिनरी कमेटी है उन्होंने क्या डिसीजन दिया, उनका डिसीजन ये आया कि उन्होंने अपेलेंट को वन ईयर के लिए सस्पेंड कर दिया। ओके, उन प्रैक्टिस से वन ईयर के लिए सस्पेंड कर दिया, मतलब John D'Souza को। ओके, तो आगे क्या हुआ, जब बार काउंसिल ऑफ इंडिया का ये डिसीजन आया तो ये मतलब अभी हमारे प्रेजेंट केस में जो अपेलेंट है एडवोकेट John D'Souza, इन्होंने stay petition under section 14 clause 2 of Advocates Act, इन्होंने एक स्टे पिटिशन डाला।
और आगे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपील की। ओके, तो सुप्रीम कोर्ट में अपील करने के बाद सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन आया? The respondent has proved that the appellant had not returned the will. तो जो रेस्पोंडेंट थे, मतलब हमारे ये जो Edward Ani थे, जो, अ, रेमंड फैमिली के जमाई थे, इन्होंने सक्सेसफुली प्रूव किया था कि जो विल है ये रिटर्न नहीं की गई थी इनके द्वारा। Appellant has changed his stand. अब देखिए जब ये सारा हो रहा था ना, जो कंटेंशंस हो रहे थे, तो कभी देखो इन्होंने क्या कहा है, first he denied of having the will. पहले तो इन्होंने क्या कहा कि मेरे पास विल है ही नहीं। बाद में इन्होंने क्या कहा कि, अ, जो, अ, विल है मैंने उनको रिटर्न कर दी है 1982 में ही। ओके, बट देखिए जैसे एंट्री होती है ना कोई चीज़, मतलब अभी एडवोकेट के कस्टडी में जब वो विल गया था तब देखिए यहाँ पे हमने पीछे देखा था कि यहाँ पे उन्होंने एक रिसीट दी थी। तो ये रिसीट जो थी इनके पास, ये जो Edward Ani है इनके पास ये प्रूफ था कि हाँ इनकी कस्टडी में था और यहाँ पे एंट्री हुआ था। देखिए तो जैसे एंट्री होता है ना कि इनकी कस्टडी में कुछ आया, तो उसी तरह से एक एंट्री होता है कि अगर ये कोई डॉक्यूमेंट इनके पास जो कस्टडी में है वो रिटर्न करते हैं तो उसका भी एंट्री होता है। बट जब, अ, क्रॉस चेक हुआ तो इनके पास, इनके पास ऐसा कोई भी एंट्री नहीं मिला, कि कोई भी प्रूफ नहीं मिला, मतलब कि इन्होंने रिटर्न किया है वो विल। नाउ आगे, अ, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि he was bound in duty to return the said will when demanded. तो ये इनकी ड्यूटी थी। देखो हमने ना, अ, एडवोकेट्स की ड्यूटी पढ़ी है ना कि उसका ड्यूटी टुवर्ड्स द क्लाइंट क्या क्या ड्यूटीज़ है, तो ये उसका ड्यूटी था कि वो उस विल को जब फर्स्ट टाइम ही उन्होंने डिमांड की थी, जब उन्होंने एडवोकेट चेंज कर दिया था, तभी आपने वो रिटर्न करना, ये आपकी ड्यूटी बनती है। The appeal is accordingly dismissed and the stay granted by this court shall stand vacated. और जो स्टे लाया गया था, मतलब, अ, जो डिसिप्लिनरी कमेटी थी बीसीआई की, उन्होंने जो, अ, उनका जो डिसीजन था कि उन्हें एक साल के लिए देखिए यहाँ पे सस्पेंड कर दिया था ना, तो ये जो, अ, ऑर्डर है जो उन, उनको मतलब जो एक पनिशमेंट के तौर पे उन्हें जो ऑर्डर दिया गया है, it will come in action. मतलब सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बिल्कुल ही मतलब जस्टिस करते हुए इस पर्टिकुलर केस में ये कहा कि एडवोकेट के पास इस तरह का कोई भी डॉक्यूमेंट अगर होता है क्लाइंट का तो he is bound in duty, ये उसका ड्यूटी है कि वो उस डॉक्यूमेंट को रिटर्न करे। अब जब ये आर्ग्यूमेंट चल रहा था ना, मतलब जब ये कंटेंशंस देखिए यहाँ पे ना ये सब लिखना पॉसिबल नहीं होता है, बट ये सब जब चल रहे थे ना तब यहाँ पे आ, आ, इन्होंने ना एक मुद्दा ये भी कहा था कि एनीवेज वो विल जो था वो तो स्क्रैप पेपर बन गया था, क्योंकि जो मिसेस मैरी है उसने अपना दूसरा विल बना लिया था।
तो इस पॉइंट पे पता है सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि वो पेपर भले ही स्क्रैप क्यों ना हो, फिर भी ये आपकी ड्यूटी बनती है कि आपने उसे क्लाइंट को रिटर्न करना है, क्योंकि वो क्लाइंट का ही डॉक्यूमेंट है। आपको कोई राइट नहीं बनता कि आप इस तरह से किसी भी क्लाइंट के डॉक्यूमेंट्स जो है आपके पास रखें। तो आई होप सो कि आपको ये केस जो है समझ में आया होगा।